ब्रिटेन की सियासत में लगातार उलटफेर बना हुआ है और अब एक बार फिर नए प्रधानमंत्री की तलाश शुरू हो गई है। मिली जानकारी के मुताबिक लिज ट्रस के इस्तीफे के बाद एक बार फिर भारतीय मूल के ब्रिटिश राजनेता rishi sunak प्रधानमंत्री की रेस में सबसे आगे चल रहे हैं, लेकिन मुकाबला अभी भी कठिन है। तो किसके साथ है सुनक का मुकाबला, देखते हैं ये रिपोर्ट।
करीब छह हफ़्ते पहले ब्रिटेन में नए प्रधानमंत्री के नाम का शोर था, लेकिन कुछ समय बाद ही लिज ट्रस का विरोध शुरू हो गया और उनके इस्तीफे की मांग तेज हो गई, जिसके बाद सरकार बनने के छह हफ़्ते के अंदर ही लिज को इस्तीफा देना पड़ा। और अब एक बार फिर ब्रिटेन में नए प्रधानमंत्री को चुनने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। और फिर से वही सवाल उठने लगा है कि आखिर कौन होगा ब्रिटेन का नया प्रधानमंत्री। अब इस सवाल के बीच एक बार फिर rishi sunak के नाम की चर्चा तेज हो गई है और अब भारतीय मूल के rishi sunak के प्रधानमंत्री बनने की उम्मीदें काफी ज्यादा हैं, क्योंकि ब्रिटिश प्रधानमंत्री पद पर पूर्व प्रधानमंत्री Boris Johnson ने दावेदारी से इनकार कर दिया है, जिसके बाद भारतीय मूल के नेता rishi sunak की कंजर्वेटिव पार्टी के नेतृत्व पर काबिज होने की संभावना और प्रबल हो गई। पूर्व प्रधानमंत्री ने ये कहते हुए प्रधानमंत्री पद की दौड़ से खुद को अलग कर लिया कि प्रधानमंत्री पद पर वापसी के लिए ये सही समय नहीं है। इस बयान के बाद अब आज शाम तक सुनक के प्रधानमंत्री बनने की घोषणा हो सकती है, लेकिन अभी इस दौड़ में ब्रिटिश संसद के निचले सदन हाउस ऑफ कॉमन्स की नेता पेनी मोर्डेंट भी हैं, जो 100 सांसदों के लक्ष्य को पार करने के करीब पहुँच गई हैं। rishi sunak को संसद के 142 सदस्यों का समर्थन प्राप्त है, जो शीर्ष पद हासिल करने के लिए आवश्यक 100 अंकों से कई ज्यादा अधिक है। ऐसे में ब्रिटिश कानून के मुताबिक अगर आज दोपहर दो बजे तक मॉर्डेंट ने कम से कम 100 सांसदों का समर्थन नहीं जुटाया तो ऐसे में rishi sunak का प्रधानमंत्री बनना तय है। DB Live की रिपोर्ट।